नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज के इस वीडियो में एक बहुत ज्यादा असरदार और बहुत ही अच्छा कारगर नुस्खाले काया हूँ जिसकी सहायता से आप अपने दांतों को बिल्कुल सफेद मोती की तरह चमका सकते हैं दोस्तो कभी कभी लोग पान, बीडी, सिग्रेट, इत्यादी का सेवन कर लेते हैं तो उनके दांतों पर एक काली और पीली परत सी जम जाती है जिसके कारण से उनके दांत गंदे और भद्दे नजार आते हैं दोस्तो अगर किसी व्यक्ति के दांत गंदे होते हैं तो उस गंदे दांत के वज़ा से उनके पेट में भी समस्याओं हो जाती है तो दोस्तो हम अपनी पेट की समस्याओं को खतम करने के लिए हम अपने दांतों को साफ जरूर रखेंगे तो दोस्तो दांतों की सफाई के लिए आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे घरेलो नुस्खा बताऊंगा जो कि अगर आप पहले दिन अगर इस नुस्खा को इस्तिमाल करेंगे तो आप पाएंगे कि आपके जो भी गंदे, काले, पीले दांत है वो बिल्कुल सफेद मोती की तरह समकदार हो चुके है तो दोस्तो चलिए अब हम नुस्खा को सुरू करते हैं दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेने है निम्बू दोस्तो निम्बू में सीट्रिक एसीड पाया जाता है दोस्तो इन सीट्रिक एसीड की सहायता से हमारी दांतों के उपर जो मैल होती है जो पीलापन होते है उन्हें ये धूर करने में मदद करता है तो दोस्तो सबसे पहले आपको एक आधिकटी निम्बू लेने है और इसके जूस इसमें बहुत ही अच्छी तरह से मिला लेने है तो दोस्तो मैंने इसमें ले लिया आधिकटी निम्बू दोस्तो इसके बाद से हम इसमें next ingredient इस्तेमाल कर लेते हैं वो है दोस्तो हल्दी पाउडर दोस्तो आपको यहाँ पर मातरा का धियान रखना है जीतना मैंने इसमें इसमें इस्तेमाल किया है उतना ही आपको भी इस्तेमाल करने है दोस्तो इसमें मैंने एड कर लिया हल्दी पाउडर दोस्तो हल्दी पाउडर में एंटी वेक्टिरियल गूर होते हैं अगर आपके दातों में बदवु, दातों से बहुती ज़्यादा दर्द और आपके दातों में किडे लग चुके हैं तो इन सारी समस्याओं को ये दूर करने में मदद करता है। दोस्तो इसमें मैंने हल्दी और निम्बू का जूस मिला लिया। दोस्तो इसके बाद से में इसमें एक और चीज और लास्ट इंगरेडिन्ट इस्तेमाल करेंगे, वो है दोस्तो नमक। दोस्तो ये जो नमक है आपके दातों के उपर जो पिलापन है उसे दूर करने में ये मदद करता है दोस्तो ये नमक आपको बहुत ही असानी से मिल जाता है दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बगल में आए बेल घंटे को जरूर दबा लिजिए दोस्तो ये हमारा नुस्खा बनकर बिल्कुल तयार हो चुका है अब हम जानेंगे कि हमें इसका इस्तिमाल कब और कैसे करना है दोस्तो इस नुस्खे का इस्तिमाल आपको सुबह जब आप ब्रस करते हैं उश टाइम आपको ब्रस लेकर और इसका पेश्ट अपने दांतों के उपर लगाना है दोस्तो जब आप इसे पहली बार ही लगाएंगे तो आप पाएंगे कि आपके गंदे पीले और काले दांत बिल्कुल सफेद और मोती की तरह चमकदार हो गए तो दोस्तो आप इस नुस्के का इस्तिमाल कीजिए और अपने गंदे पिले दांतों को बिल्कुल मोती की तरह सफेद और चमकदार बनाईए तो दोस्तो हमारी जनकारी यहीं तक अगर आपको हमारी जनकारी अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और इस वीडियो को सभी लोगों के साथ सेर कीजिए तो दोस्तो हम आपसे मिलेंगे एक ऐसे ही महत पूर्ण जनकारी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद